हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing है। आज की वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है आपने, क्योंकि आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा YouTube की जो आप डेली बेसिस पे यूज़ नहीं करते हैं और अपेरेंटली आप बहुत ही कम यूज़ करते हैं या फिर नहीं भी यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप नहीं करना है आपको ज़रा सा भी। ओके दोस्तों, तो दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी करना अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। ओके दोस्तों, तो इसके लिए हमको YouTube पे जाना होगा, कुछ सेटिंग्स जाननी होंगी। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे नीचे एक्सप्लोर का ऑप्शन है जो कभी ट्रेंडिंग का ऑप्शन हुआ करता था। ओके दोस्तों, यहाँ एक्सप्लोर के ऑप्शन पे जाने के बाद ट्रेंडिंग, यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस दिखाई नहीं देगा, इंटरफेस ये दिखाई देगा आपको। एक्सप्लोर पे क्लिक कर, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप ट्रेंडिंग पे ट्रेंडिंग जान सकते हैं, ट्रेंडिंग म्यूज़िक देख सकते हैं, गेमिंग, न्यूज़, यहाँ पे कैटेगरीज डिसाइडेड है। आप ट्रेंडिंग में जा सकते हैं। ट्रेंडिंग में जाने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट आ जाती हैं। थ्री डॉट पे आने के बाद यहाँ पे आप सेटिंग पे जा सकते हैं। ओके दोस्तों, हालांकि और भी तरीके हैं सेटिंग पे जाने के। ओके दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है जनरल पे। जनरल पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे YouTube आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स प्रोवाइड कराता है जो आपके बहुत काम की हैं, जो शायद आपको पता नहीं है या फिर आपने यूज़ नहीं की है। ओके दोस्तों, सबसे पहली सेटिंग है दोस्तों remind me to take a break. Okay दोस्तों, ये चीज़ होती है, ये पेरेंट्स के लिए होती है या फिर आप अपने लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आप चाहते हैं, आप जानते हैं YouTube आप बहुत यूज़ करते हैं, तो इन केस अगर आप कोई ब्रेक लेना चाहते हैं YouTube से तो यहाँ पे आप लगा सकते हैं एक तरीके से अलार्म। ओके दोस्तों, रिमाइंडर फ्रीक्वेंसी सेट कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि हर एक घंटे के बाद ये आपको थोड़ा सा रेस्ट दे, तो ये हर एक घंटे बाद आपको अलार्म बताएगा। ओके दोस्तों, जो कि बहुत ज़रूरी है। सेकंड चीज़ है दोस्तों, remind me when it's bed time. Okay दोस्तों, दोस्तों ये कब आपको याद दिलाएगा, जैसे कि दोस्तों हमारा बेड टाइम लगभग किसी का दस बजे, किसी का ग्यारह बजे, किसी का बारह बजे होता है। आप चाहते हैं तब आप इसे यूज़ करें YouTube को, तो आप क्या कर सकते हैं, यानी कि बंद करें। ओके दोस्तों, बेड टाइम यानी कि सोना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप स्टार्ट टाइम और एंड टाइम देख सकते हैं, इस पर क्लिक करके इसे चेंज भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और अगर इस पर एक ऑप्शन ये भी है, wait until I finish my video to show the reminder. आप चाहते हैं कि आप कोई वीडियो देख रहे हैं तब ये रिमाइंडर नहीं आए, उस वीडियो ख़त्म होने के बाद आए, तो इस पर चेक पर क्लिक करना है आपने।
ओके दोस्तों, एक ऑप्शन है डार्क थीम का और एक ऑप्शन आता है दूसरा जो डार्क थीम का नहीं है। इस तरीके से स्क्रीन आप चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मुझे डार्क थीम अच्छी लगती है इसलिए मैं डार्क थीम यूज़ करता हूँ। देन दोस्तों आता है मोबाइल डेटा यूजेस का। ये ऑप्शन वो है, यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, only stream H D video on WiFi. H D video जितनी भी होंगी उनको सिर्फ वाईफाई के नेटवर्क पे ही शो करेगा। ओके दोस्तों, इससे आपका नेट YouTube चलाते वक्त बहुत कम फूकेगा। ओके दोस्तों, muted playback in feeds, choose whether video play with sound as you browse home and subscription feeds. दोस्तों ये सेटिंग क्या बताती है, ये सेटिंग वो सेटिंग है जैसे कि आप YouTube की वीडियो को स्क्रॉल कर रहे हो, कुछ वीडियो अपने आप चालू हो जाती हैं, हालांकि वो फीड पे चालू होती हैं, जिनको इस तरीके से बोलते हैं प्लेबैक में, यानी कि पीछे की तरफ चालू हो जाती हैं, वो वैसे कंटिन्यू नहीं होती हैं। ओके दोस्तों, तो ये सेटिंग आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि वो वाईफाई पे होनी चाहिए या मोबाइल पे होनी चाहिए या फिर आप उसे ऑफ करना चाहते हैं। एक चीज़ आती है जिसे बोलते हैं double tap to seek. दोस्तों आपको पता होगा आप डबल टैप करके वीडियो को टेन मिनट फॉरवर्ड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अगर आप करना चाहते हैं तो, अगर फॉरवर्ड नहीं करना चाहते, पीछे ले जाना चाहते हैं तो वो ऑप्शन भी है टेन सेकेंड। अगर इनकेस आप वो टाइम बढ़ाना चाहते हैं तो पंद्रह, बीस, तीस, साठ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ये कुछ सेटिंग है, ये बहुत amazing सेटिंग है जिसके बारे में लोगों को पता होता है लेकिन उसे यूज़ नहीं करते। एक आता है जूम टू फिल स्क्रीन, आप चाहते हैं जूम करके फुल हो जाए स्क्रीन तो वो इस सेटिंग से कर सकते हैं। ओके दोस्तों, देन नेक्स्ट ऑप्शन आता है अपलोड का, specify network preference for upload. कुछ अपलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप नेटवर्क चूज़ कर सकते हैं किसी भी नेटवर्क में और इधर वाईफाई नेटवर्क में। ओके दोस्तों, एक चीज़ आती है लोकेशन। लोकेशन क्या होता है दोस्तों, लोकेशन वो चीज़ होती है, इसमें आप क्या कर सकते हैं लोकेशन में दोस्तों जाके आप चाहें तो ट्रेंडिंग की किसी भी कंट्री, कंट्री का कोई भी ट्रेंडिंग टॉपिक उठा सकते हैं। यानी कि यहाँ से जाके अगर आप इंडोनेशिया सेलेक्ट करेंगे तो ट्रेंडिंग में सिर्फ इंडोनेशिया की ही चीज़ें आएंगी। ओके दोस्तों, तो अगर आप इंडिया की ट्रेंडिंग फीड से बोर हो चुके हैं तो आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। एक आता है restricted mode, जो कि काफ़ी किफ़ायती, काफ़ी अच्छा है। ये restricted mode होता है इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को दूर करने के लिए। ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है लेकिन काफ़ी हद तक मैच्योर वीडियोस आपको दिखाता है। ओके दोस्तों, तो मैंने आपको काफ़ी सेटिंग्स के बारे में बताया, लगभग दस ग्यारह सेटिंग्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, काम की होगी ये वीडियो आपके। अगर पसंद आई हो तो ये वीडियो को लाइक ज़रूर करना है आपने और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स एंड ट्रिक्स और सेटिंग्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।